हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुमंत और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे art and culture और Indian History के वो क्वेश्चन जो UPSC prelims exam के ईयर 1995 एंड 1996 में आए थे। हम लोग इन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और ये क्वेश्चंस जिन कॉन्सेप्ट पे बेस्ड हैं उन उन कॉन्सेप्ट को भी डिस्कस करेंगे ताकि जो आगे जो सवाल आएंगे वो हमसे सॉल्व हो जाएं। तो चलिए देखते हैं पहला सवाल। पहला सवाल है, which one of the following temples figured in news recently regarding the institution of devadasi. एक देवदासी सिस्टम होती है जो एक रिलीजियस प्रैक्टिस है, उसके बारे में सवाल पूछा गया है। यहाँ पर जो टेम्पल है वो उस समय न्यूज़ में थे, अभी जो टेम्पल न्यूज़ में है इसको हमने करंट के लिए भी लिया है। अभी सुप्रीम कोर्ट ने एक डायरेक्शन दिया है हमारे गवर्नमेंट को कि जो स्टेट हैं और जो यूनियन टेरिटरीज हैं वो सेंट्रल लॉ को इन्फोर्स करके इस प्रैक्टिस को चेक करे, इस प्रैक्टिस को रोके। आखिर ये प्रैक्टिस है क्या, देवदासी सिस्टम है क्या? देवदासी सिस्टम एक रिलीजियस प्रैक्टिस है जिसमें जो पेरेंट होते हैं, जो माता-पिता होते हैं, वो अपनी बेटियों को एक देवी या एक टेम्पल से उसका विवाह कर दिया जाता है। ये जो लड़कियां होती हैं उस देवी और उस मंदिर के सर्विस के लिए ज़िंदगी भर वहाँ पे डेडिकेट कर दी जाती हैं और ऐसा माना जाता है कि वो लॉर्ड जगन्नाथ की ह्यूमन वाइफ है, मानव रूप में उनकी पत्नी है। ये जो मैरिज है वो जनरली लड़कियों के प्यूबर्टी पहुंचने से पहले, प्यूबर्टी की जो एज है वो पहुंचने से पहले की जाती है। और हाल में ही ये देखा गया है कि ये जो प्रैक्टिस है वो इन लड़कियों को प्रोस्टिट्यूशन के व्यवसाय में ढकेलने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और उनका अब्यूज़ होता है। तो उस समय जो मंदिर चर्चा में था वो था जगन्नाथ मंदिर और अभी जो मंदिर चर्चा में है वो है उतंगी माला दुर्गा टेम्पल जो कि कर्नाटका में है। तो अगर अभी ऐसा कोई क्वेश्चन आए कि कौन सा मंदिर न्यूज़ में है तो अभी Prelims में आपको सवाल में जवाब लगाना है उतांगी माला दुर्गा टेम्पल जो कि कर्नाटका में है। अब हम देखते हैं कि कौन-कौन से कानून हैं जो इस सिस्टम को रोकने के लिए बनाए गए हैं। तो स्टेट लेवल लेजिस्लेशन है, कर्नाटका का है कर्नाटका देवदासी प्रोहिबिशन डेडिकेशन एक्ट 1982 और महाराष्ट्र ने भी एक एक्ट बनाया है महाराष्ट्र देवदासी एबोलिशन एक्ट 2006। ये इन सिस्टम को कंप्लीटली एबॉलिश करता है, मगर ये अभी भी जारी है। क्यों? क्योंकि इन सब कानून का अच्छी तरह से पालन नहीं किया गया, इनको अच्छी तरह से इन्फोर्स नहीं किया गया। आईपीसी का, indian पेनल कोड का सेक्शन 372, ये भी माइनर्स को प्रोस्टिट्यूशन के पर्पस के लिए सेलिंग करने से रोकता है। और एक और एक्ट है इमोरल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट 1956, जो कि प्रोस्टिट्यूशन को एक ऑफेंस बनाता है। अब दोस्तों आपको दो सवालों का जवाब देना है। पहला सवाल, which one of the following travellers visited India? कौन से यात्री जो थे वो india विजिट किए ड्यूरिंग गुप्ता पीरियड? गुप्ता काल में कौन जो थे वो यात्री india में आए थे? हुएनसांग, फाहियान, मार्को पोलो और निकोलो कॉन्टी। आपको इसका जवाब देना है। यह है पहला क्वेश्चन।
दूसरा सवाल, Gupta empire declined in fifth century AD as a consequence of, क्या कारण थे गुप्ता काल के डिक्लाइन के? चालुक्या के रेड्स, ग्रीक के ग्रीक के इन्वेजन्स और ह्यून के इन्वेजन्स, पल्लवास के रेड। कौन सा ऑप्शन सही है? आप इन दोनों का सवाल का जवाब हमारे कमेंट सेक्शन में दीजिए। हम आते हैं अब दूसरे सवाल पे। ये क्वेश्चन मैचिंग मैचिंग वाला है। यहाँ पे आपको लिस्ट वन दिया गया है और एक लिस्ट टू दी गई है। यहाँ पर आपको लोगों के नाम दिए गए हैं, विशाखदत्त, वराहमिहिर, चरक और ब्रह्मगुप्त गुप्त। और यहाँ पर लिस्ट टू में उनके काम दिए गए हैं। मेडिसिन में वो थे, धर्म ड्रामा में वो थे, एस्ट्रोनॉमी में वो थे और मैथमेटिक्स में थे। तो अगर आपको इनमें से कुछ कुछ के बारे में पता है तो इसका जवाब दे सकते हैं। जैसे देखिए चरक, चरक मेडिसिन में आ, काम करते थे, मेडिसिन के लिए प्रसिद्ध थे। तो सी कौन से मिल गया? सी मिल गया वन से। तो अगर मैंने सी को वन से मैच कर दिया तो मुझे मिला ये वाला ऑप्शन और ये वाला ऑप्शन। मैंने ए और बी आराम से काट दिया। अब मेरे क्वेश्चन के सही होने की प्रोबेबिलिटी, मेरे आंसर के सही होने की प्रोबेबिलिटी 50% हो गई। अब मुझे सी और डी में से किसी एक को अब एलिमिनेट करना है। तो अगर मैं ये देख लूँ कि वराह मिहिर, वराह मिहिर जो था वो एस्ट्रोनॉमी से रिलेटेड था, तो बी किससे मैच कर गया? तीन से मैच कर गया। बी मैच कर गया तीन से। तो देखिए बी तीन से मैच कर रहा है केवल सी में। तो UPSC ने हमारा जो क्वेश्चन है उसको थोड़ा सा आसान कर दिया, मुझे आंसर सी आराम से मिल गया। तो देखिए अब देखते हैं डी किससे मैच कर रहा है? ब्रह्मगुप्त। ब्रह्मगुप्त मैच कर रहा है मैथमेटिक्स से, ये मैथमेटिशियन थे। और जो विशाखदत्त थे वो ड्रामा में थे। ये इन्होंने एक ड्रामा लिखा था जिनका नाम था मुद्रा राक्षस। अगला सवाल देखते हैं। The Mughal school of painting formed the spinal column of different school of Indian miniature art. Miniature art वो art होती है जिसमें पिक्चर बनाया जाता है और वो छोटे छोटे पिक्चर होते हैं, मिनिएचर पिक्चर होते हैं। Which one of the following painting style was not affected by Mughal painting? देखिए जहांगीर तक तो सही था, जो मुगल पेंटिंग थी वो फलती फूलती रही, शाहजहां तक फलती फूलती रही। उसके बाद जो क्या हुआ कि जब औरंगजेब जब बना सम्राट वहाँ का, तो उसने पेंटिंग को ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं दी, उन्होंने पेंटिंग को मोटिवेशन नहीं दिया। इस कारण से जो मुगल पेंटर थे वो मुगल साम्राज्य से अलग अलग जाने लगे, वो वहाँ से हटने लगे। तो इस कारण से पहाड़ी पेंटिंग, राजस्थानी पेंटिंग और कांगड़ा पेंटिंग, इसमें मुगल काल के जो मुगल पेंटिंग के जो कुछ मूल तत्व हैं वो देखने को मिलते हैं। तो पहाड़ी, राजस्थानी और कांगड़ा तीनों पेंटिंग जो थी वो मुगल पेंटिंग से प्रभावित हुई, मगर जो कालीघाट पेंटिंग है ये मुगल पेंटिंग से प्रभावित नहीं हुई। मेरा आंसर क्या हुआ? आंसर हुआ डी। अगर आगे कभी कैसा कोई क्वेश्चन आएगा मुगल पेंटिंग पे तो आपको मैं मुगल पेंटिंग का जो पूरा टॉपिक है वो आपको पढ़ा दूंगा। अभी के लिए बस इतना ही देखते हैं। ये जो मिनिएचर पेंटिंग थी वो ईस्टर्न इंडिया में बंगाल, बिहार और उड़ीसा में डेवलप हुई। ये डेवलप हुई नौवीं से दसवीं शताब्दी में। ये छोटे छोटे वर्क्स होते थे जो छोटे छोटे पेज बनाए जाते थे और ये पेरिशेबल material पे बनाए जाते थे। अब आपके लिए है कुछ और सवाल। पहला सवाल देखते हैं। Which one of the following festival is Jallikattu associated? Jallikattu का जो टॉपिक है वो भी न्यूज़ में था। आपको बताना है कि जलीकट्टू कब अरेंज किया जाता है, किस त्यौहार के दौरान अरेंज किया जाता है। ओनम, पोंगल, विशु, शिवरात्रि। यह है मेरा तीसरा क्वेश्चन। मैं दो क्वेश्चन आपको पहले दे चुका हूँ। In which of the following field of art did Jamini Roy make his name? Jamini Roy ने किस art में अपना नाम बनाया? स्कल्पचर, म्यूजिक, पेंटिंग, ड्रामा। आपको इन दोनों सवाल का जवाब देना है। हम लोग बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, according to ancient Indian cosmogonic ideas the sequential order of the cycle of four yugas. चार युग होते हैं, कौन-कौन से होते हैं आपको सिक्वेंशियल ऑर्डर में बताने हैं। यहाँ पर दिया हुआ है द्वापर, कृता, त्रेता, काली। अगर आपको सही युग पता होंगे, सही सीक्वेंस में पता होंगे तो ऐसे होता है। सतयुग होता है, इसके बाद आता है त्रेता, फिर आता है द्वापर, फिर आता है कलयुग। स-, जो सतयुग है उसको हम लोग कृता युग भी कहते हैं, इसका मतलब होता है गोल्डन एज। तो क्या हुआ, कृता आएगा पहले, फिर त्रेता, फिर द्वापर, फिर काली। कौन सा ऑप्शन सही है? मुझे मिला ऑप्शन सी सही, कृता ऑप्शन पहले है। अगर आपको सतयुग को कृता कहते हैं, अगर आपको ये मालूम नहीं भी होता तो भी आप इसको आराम से निकाल सकते थे। त्रेता, द्वापर और कलयुग कहाँ है? देखिए त्रेता, त्रेता, कलयुग आ गया, द्वापर तो पहले आ गया तो मैंने एक काट दिया। द्वापर, त्रेता, कली ये भी कट गया। देखिए यहाँ पर बस इसी में त्रेता, द्वापर और कलयुग मिल रहा था। तो अगर आपको सतयुग को क्रेता कहते हैं, आपको नहीं पता था, तब भी आप इसका आंसर दे सकते थे। अभी जो युग चल रहा है वो है काली युग, जो कि बिगड़ करके उसको हम लोग कलयुग कलयुग कहते हैं। ये शुरू हुआ 3102 बीसीई में, जो कि महाभारत वार के बाद शुरू हुआ था। इन चारों युगों के बारे में मैंने यहाँ पे जो एक्स्ट्रा knowledge है यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया है। अगर आपको ज़्यादा इंटरेस्ट है इसमें तो आप इसको पढ़ सकते हैं, यहाँ पे आपको सारी चीज़ें दी गई है। हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। ये क्वेश्चन है मॉडर्न इंडिया से। In the interim government formed in 1946, the vice president of the executive council was, who was? Uh, Nehru, Radhakrishnan, Gopalachari, Rajendra Prasad. तो देखिए जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल था वो वायसराय का एग्जीक्यूटिव काउंसिल था, तो इसका चेयरमैन कौन होगा? इसका चेयरमैन तो इसका वायसराय ही होगा। तो इसका चेयरमैन था वायसराय, और इसका जो वाइस चेयरमैन था वो थे हमारे नेहरू जी, जवाहरलाल नेहरू जी। इसका आंसर क्या हुआ? ए। ये जो गवर्नमेंट बनी थी, इंटरिम गवर्नमेंट बनी थी, इसमें क-, कई सारे और लोग थे। यहाँ पर जो हमारे वल्लभ भाई पटेल थे वो थे होम मिनिस्टर, राजेंद्र प्रसाद थे फूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्टर, और जॉन मथाई ये थे industries and supply minister, Jagjivan Ram ये थे लेबर मिनिस्टर, और बलदेव सिंह ये थे डिफेंस मिनिस्टर। इसके बाद इस मंत-, इस मंत्रिमंडल में भाभा जी थे और लियाकत अली खान भी थे, आसफ अली भी थे, राजगोपालाचारी भी थे। राजगोपालाचारी जो थे वो education एंड arts मिनिस्टर थे, और जो जोगेंद्र नाथ मंडल थे वो थे लॉ मिनिस्टर। तो ये था इंटरिम गवर्नमेंट जो कि 1946 में बना था। इसका आंसर है जवाहरलाल नेहरू जो कि वाइस प्रेसिडेंट थे इस एग्जीक्यूटिव काउंसिल के।
अगला सवाल, Hooghly was used as a base for piracy in the Bay of Bengal by Portuguese, French, Danish, British. Piracy के लिए कौन इस्तेमाल करता था? ये इस्तेमाल करते थे पोर्टुगीज। वन लाइन क्वेश्चन है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, आएगा तो होगा, ये आंसर सही है। दूसरा question, the Modi script was employed in the documents of the Wodeyars, Zamorins, Hoysalas and and Marathas. देखिए अभी इसको मो, इसको मोदी नहीं पढ़ते, इसको मोडी पढ़ते हैं, मोडी। तो ये एक स्क्रिप्ट था जो कि मराठाओं के द्वारा द्वारा इस्तेमाल किया जाता था। ये जो था वो शॉर्ट हैंड कर्सिव स्क्रिप्ट था। ये मराठा द्वारा इस्तेमाल किया जाता था ताकि वो रेवेन्यू और एडमिनिस्ट्रेटिव जो रिकॉर्ड होते थे उसको मेंटेन करने के लिए वो लोग इसका इस्तेमाल करते थे। मोदी वर्ड बना मोंडेन वर्ड से, जो कि एक मराठी वर्ड है जिसका इंग्लिश में होता है मतलब bend. This script allowed for continuous writing by bending the letters. अब हम आते हैं अपने अगले सवाल पर। यहाँ पे आपको एक मैप दिया गया है, इसमें आपको चार नंबर दिए गए हैं, वन टू थ्री फोर। ये चार इलाके हैं जहाँ पर सिंधियाज, होलकर, गायकवाड़ और भोसले सब यहाँ पे राज करते थे। तो आपको पहचानना था कि कौन कहाँ पर राज करता था। तो अगर आपको ये पता होता कि कौन किस एरिया में करता था तो आप इसका मैच कर सकते थे। देखिए जो सिंधियाज थे वो ग्वालियर में राज करते थे, होलकर्स करते थे इंदौर में, गायकवाड़ करते थे बड़ौदा में, और जो भोसले थे वो करते थे नागपुर में। तो आपको बस ये पता करना था कि वन टू थ्री फोर में कौन नागपुर है। तो यहाँ पर जो फोर्थ एरिया है ये हो गया नागपुर, जो फर्स्ट एरिया हो गया ये है ग्वालियर, और जो सेकंड एरिया है ये है होलकर का इंदौर, और जो थर्ड है वो है हमारा बड़ौदा। तो इससे हम मैच कर सकते हैं, मुझे आंसर मिला फर्स्ट। अगला सवाल देखते हैं हम लोग। इस क्वेश्चन में आपको चार वॉर्स दिए गए हैं, आपको करेक्टली मैच करना है उनसे। पहला वॉर है बैटल of बक्सर, यह कहा गया है कि मीर जाफर और क्लाइव के बीच में लड़ा गया था। Battle of Wandiwash, French versus East India Company. Battle of Chillianwala, यह है डलहौजी वर्सेस मराठा, और बैटल of खारदा, यह है Nizam versus versus East India Company. आपको पहचानना है कि कौन सा सही है। तो देखिए बैटल of बक्सर में कौन कौन लड़े थे? बैटल of बक्सर में लड़े थे जो तीन फोर्सेस कंबाइंड थी वहां पे। किस किस की फोर्सेस कंबाइंड थी? एक तरफ थे ईस्ट इंडिया कंपनी और दूसरी तरफ थे मीर कासिम, शाह आलम द्वितीय और शाह शुजा शुजाउद्दौला। इन तीनों की combined force East India Company से जाकर लड़ी थी। इसमें चालीस हजार सोल्जर थे, सोल्जर थे इन तीनों के, और जो ब्रिटिश थे उनके केवल अठारह हजार फोर्सेज ही थे। मगर प्रॉब्लम ये हुई कि ये तीनों आपस में कोऑर्डिनेट नहीं कर पाए और अंग्रेजों से हार गए। ब्रिटिश जीत गए और उनका जो कमांडर था वो था मेजर हेक्टर मुनरो।
इस बैटल के बाद जो मीर कासिम था वो भाग गया और जो शाह सब, जो, जो शुजाउद्दौला था वे भी भाग गया। शाह आलम द्वितीय ने ब्रिटिश सामने सरेंडर कर दिया और ट्रीटी of इलाहाबाद साइन करी गई। दूसरा वार कौन सा था? दूसरा वार था, अ, बैटल of वांडीवाश। ये लड़ा गया था किसके किसके बीच में? ये लड़ा गया था फ्रेंच और ब्रिटिश के बीच में। यहाँ पर जो, जो ब्रिटिश फोर्सेस थे वो अंडर सर आयरिक कोटी, इसके अंडर में फ्रेंच को डिफीट किया था। ये वॉर हुआ था 1760 में और उसके बाद उन्होंने पौंडीचेरी को कैप्चर कर लिया था। तो अब मैच करते हैं हम लोग। पहला देखिए, मीर जाफर वर्सेस क्लाइव। नहीं, ऐसा नहीं था, मीर जाफर नहीं था, इसमें तीन लोग थे, उनका पूरा कंबाइंड फोर्स था, कासिम वगैरह थे, तो मैंने पहला काट दिया। वांडीवास ये French versus East India Company, ये सही है। तीसरा देखते हैं बैटल of चिलनवाला। इसके बारे में देखिए, बैटल of चिलनवाला वाला फाइट किया गया था अठारह सौ उनचास में during second Anglo Sikh war. इसमें जो सिख थे उन्होंने ब्रिटिश से लड़ाई की थी, यहाँ पर मराठा नहीं थे। दूसरा बैटल of खारदा, ये लड़ाई हुई थी निज़ाम के बीच में और मराठाओं के बीच में, यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं था। मैंने डी भी काट दिया, मेरा आंसर क्या मिला? मेरा आंसर मिला B, battle of Wandiwash between French and East India Company. हमने चारों वार्स के बारे में पढ़ा। अब देखते हैं हम लोग अगला, अगला सवाल। The word Adivasi was used for the first time to refer to tribal people by whom? Mahatma Gandhi, Thakkar Bappa, Jyotiba Phule, B R Ambedkar. ये वर्ड आदिवासी इस्तेमाल किया गया था ठक्कर बप्पा के द्वारा। आंसर है बी। फैक्चुअल क्वेश्चन है। आदिवासियों का मतलब होता है प्रिमिटिव पीपल, मूल people. Which of the following rivers thrice forks into two stream and unites a few mile further on, thus forming the islands of Srirangapatnam, Shivasamudram and Srirangam. ये जो नदी है वो तीन आइलैंड का इस्तेमाल करती है, वो नदी कौन सी है? आंसर है कावेरी। कावेरी नदी तीन आइलैंड बनाती है। ये आइलैंड कौन से हैं? ये बड़े बड़े आइलैंड हैं, ये तीनों आइलैंड हैं श्रीरंगपट्टम, शिवसमुद्रम और श्रीनगरम। श्रीनगरम नहीं, श्रीरंगम, ये तमिलनाडु में है। आंसर हो गया ए। अगला सवाल देखते हैं। Exam में कई सारे क्वेश्चन जो होते हैं सोशल रिफॉर्म पर भी आते रहते हैं, जैसे कि राजा राम मोहन राय वगैरह। ये क्वेश्चन है, उसके बारे में एक बात कही गई है, आपको पहचानना है कि ये किसके बारे में है। His principal forte was social and religious reform. He relied upon legislation, वो कानून पर निर्भर रहते थे। क्यों? सोशल इल्स को हटाने के लिए। For the eradication of child marriage and purdah system, वो इन दोनों के खिलाफ थे, वो इन दोनों को हटाना चाहते थे। To encourage consideration of social problems on national scale, he inaugurated Indian National Social Conference. इसको उन्होंने इनोग्रेट किया। ये आपको एक हिंट दिया गया है उस, इस, उस इंसान के बारे में। Which for many years met for its annual session alongside with Indian National Congress. वो इंसान कौन था जिसने इसको इनोग्रेट किया और जो चाइल्ड मैरिज के खिलाफ था, जो पर्दा सिस्टम के खिलाफ था।
चार ऑप्शन है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, बेरामजी मेरामजी मालाबारी, मा, महादेव गोविंद रानाडे, बी आर अंबेडकर। तो इसका आंसर है Mahadev Govind Govind Ranade, justice M G Ranade. Answer है सी। ये जो थे वो एक सोशल रिफॉर्मर थे, उन्हें वेस्टर्न india का फादर of रेनेसेंस भी कहा जाता है। अच्छा, आप ये बताइए कि india का फादर of indian रेनेसेंस के नाम से, आ, के, आ, के नाम से किन्हें जाना जाता है? आपको इसका आंसर देना है। एम जी रानाडे ने 1861 में विन, विडो रीमैरिज एसोसिएशन की स्थापना की। उन्नीस, उन्होंने 1870 में पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना की। देखिए, इस पे काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, कई सारे क्वेश्चन आते हैं इस पे कि पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना किसने की, आपको बताना है। महादेव गोविंद रानाडे। कब की थी? 1870 में की थी। वो विडो वो विडो मैरिज के पक्के सपोर्टर थे और चाइल्ड मैरिज के पक्के विरोधी थे। उन्हें, उन्हें गोपाल कृष्ण गोखले का और बाल गंगाधर तिलक का मेंटल, मेंटर और पॉलिटिकल गुरु भी कहा जाता है। तो इसका आंसर महादेव गोविंद रानाडे। हम लोग बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। यहाँ पर आपको दो क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला सवाल है, Who among the following was the first European to initiate the policy of taking part in quarrels of Indian princes with the view, uh, with a view to acquire territories? दो प्रिंसेस लड़ रहे हैं, दो दो राजाएँ लड़ रहे हैं। ये जो यूरोपियन थे उन दोनों के बीच में जाते थे और एक का सपोर्ट करते थे दूसरे के खिलाफ। तो ये काम सबसे पहले किन्होंने किया? आपको लग रहा होगा कि ये पहले काम ब्रिटिश ने किया होगा। इसका आंसर है डुप्लेक्स। डुप्लेक्स एक फ्रेंच गवर्नर था जो कि ड्यूमा के बाद आया था। इसी ने सबसे पहले ये पद्धति अपनाई। आंसर है बी। अगला सवाल, consider the following landmarks in Indian education. आपको एक बात बता दूँ कि जब मैं क्वेश्चन को कर दूँ तो आप इन चीज़ों को एक बार पढ़ लिया कीजिए, इसमें मैंने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मेंशन कर रखी होती है जो आपको exam में काम आएँगी। क्वेश्चन है, consider the following landmarks in Indian education. Hindu college Calcutta में, university of Calcutta, Adams report, Wood's dispatch. आपको इसको बताना है करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, कौन पहले आया कौन बाद में आया। तो देखिए, जो हिंदू कॉलेज था वो स्थापित किया गया था 1870 में, यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता बना था अठारह में और एडम्स रिपोर्ट आई थी 1800, इसके बारे में दिया हुआ 1835 और 1838, और जो वुड डिस्पैच आया था ये आया था अठारह में। तो इसको अरेंज किए, सबसे पहले आएगा हिंदू कॉलेज वाला, ये आ गया पहले, और सबसे अंतिम में कौन आएगा? सबसे अंतिम में आएगा ये सेकंड वाला, यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता, ये क्योंकि ये अठारह में हुआ था। तो सबसे अंतिम में आया 4, बीच में आते हैं 2 और 3। तो देखिए 2 और 3 में अब हमें अरेंज करना है, तो ये अरेंज होगा, 3 आएगा, सॉरी यहाँ पे आएगा 2, क्यों? क्योंकि अठारह में हुआ था और जो पहला वाला था हिंदू कॉलेज वाला, ये हुआ था 1817 में। अब हमारे पास बारी आई अरेंज करने की, आ, आई हमें 3 और 4 को। 4 हुआ था बाद में, ये हुआ था अठारह चौवन में, तो मेरा 4 आ गया यहाँ पे और 3 आ गया यहाँ पे। 1 3 4 2 किससे मैच कर रहा है? ये मैच कर रहा है ए से, 1 3 4 2। आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे मैंने डेट मेंशन कर दी है। हिंदू कॉलेज 1817, और जो वुड डिस्पैच था वो आया था अठारह सौ चौवन में। इसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे ये क्या था अगले वीडियो में शायद। अगला सवाल, which one of the following is an important historical novel written during the later half the half of the nineteen century? Nineteen century के, के अगले हाफ में लिखा गया था। राष्ट्र गुफ्तार, दुर्गेश नंदिनी, मराठा निबंधमाला। ये काफ़ी फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसका आंसर है दुर्गेश नंदिनी। इसको लिखा था बंकिम चंद्र चटर्जी ने, ये बांग्ला में लिखी गई थी इन अठारह सौ बासठ चौंसठ। आंसर क्या है? आंसर है बी। अगला सवाल, the word Hindu as reference to the people of Hind was first used by Greeks, Roman, Chinese, Arab. किसके द्वारा ये वर्ड हिंदू सबसे पहले इस्तेमाल किया गया था? तो आंसर है ग्रीक। ग्रीक ने सबसे पहले इस भाषा, इस वर्ड का इस्तेमाल किया गया था। क्यों? तो ये डिनोट करने के लिए जो लोग भी इंडस के बियॉन्ड में रह रहे हैं, इंडस के आगे रह रहे हैं, उन्हें वो लोग हिंदू के नाम से जानते थे। अब वो किसी भी धर्म के हों उससे फर्क नहीं पड़ता था। अगर वो इंडस के बियॉन्ड में रहते थे तो उन्हें वो लोग हिंदू बुलाते थे। तो इस तरह हम लोग ये देखते हैं कि हिंदू एक धर्म नहीं है, भारत में जो भी लोग रह रहे हैं आप उन्हें हिंदू कह सकते हैं। हिंदू एक किसी धर्म से संबंधित वर्ड नहीं है। ये जो वर्ड है वो संस्कृत के वर्ड सिंधु से डिराइव्ड है, जिसका आ, ये जो सिंधु वर्ड है वो इंडस रिवर का एंशियंट नाम है। इंडस रिवर का ये एंशियंट नाम है सिंधु। सिंधु से ही वर्ड बना है हिंदू। तो इसका आंसर है ए। हम लोग देखते हैं अगला सवाल, Who among the following was a Brahmavadini who composed some hymns of Vedas? जिसने वेदा के कुछ हाइम्स कंपोज किए थे वो कौन थी? इसका आंसर है लोपमुद्रा। लोपमुद्रा ने किया था। और इनके अलावा कौन कौन सी ब्रह्मवादिनी थी? वो थी विश्वारा, सिक्ता, निवावरी और घोष। इसके अलावा लोपमुद्रा के अलावा ये चार और थी। तो जब वेदा की बात आ ही गई है तो हम लोग वेदा के बारे में काफ़ी जानकारी देख लेते हैं। वेदा चार थे, कौन कौन से? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। वेदा संस्कृत में लिखा गया था, वैदिक संस्कृत में। पहले जो था ये ओरली ट्रांसफर होता था, पिता से पुत्र को, जो जो गुरु है शिष्य को, पहले ये ओरली ट्रांस, ट्रांसफर होता था और इसको बाद में लिखा गया था। तो जो वेदा होते हैं वो कंसिस्ट करते हैं ब्राह्मणास, उपनिषद और अरंका से। इन चारों में जो ऋग्वेदा है वो सबसे पहला, सबसे पुराना वेदा है, जो 1028 हाइम्स का कलेक्शन है, जो कि वैदिक संस्कृत में लिखा गया है। ऋग्वेदा के जो प्रोमिनेंट गॉड्स हैं वो कौन-कौन से हैं? इंद्र, अग्नि, वरुण, रुद्र, आदित्य, वायु, अदिति, अश्विन, ट्विंस। देखिए ये गॉड्स हैं, कुछ देवियां भी थीं। कौन-कौन सी देवियां थीं? उषा, वक और पृथ्वी। पृथ्वी थी अर्थ की देवी, वक थी स्पीच की देवी और उषा थी डॉन की देवी। देखिए जब सुबह होती है तो स-, जो, जो शुरू में थोड़ा सा अंधेरा होता है, अंधेरा के बाद उजाला आता है, तो जो बीच का पीरियड होता है ना उसे हम लोग कहते हैं डॉन।
तो ये हुआ ऋग्वेद के बारे में। अब देखते हैं हम लोग यजुर्वेद के बारे में। ये जो होता है वो सेक्रीफाइस और वर्शिप से रिलेटेड है। यहाँ पे राइट्स और, और जो मंत्रा होते हैं वो लिखे गए हैं। यहाँ पे यज्ञ कैसे किया जाए उसका डायरेक्शन दिया गया है। इसमें पोएटिक और प्रोज दोनों रेंडरिंग्स हैं। ये इसके दो ब्रांचेज हैं यजुर्वेदा के, कौन कौन से, शुक्ल और कृष्ण यजुर्वेदा। फिर आते हैं सामवेदा पर। साम का मतलब होता है मेलोडी और सॉन्ग। इसमें सोलह हजार राग हैं, रागनी हैं और म्यूजिकल notes हैं। सामवेद ये बताता है कि ऋग्वेद में जो हाइम्स दिए गए हैं उसको कैसे रिसाइट करें, उसका ट्यून क्या होना चाहिए। जैसे कि मैंने पहले आप, आप, आपको बताया था कि जो वेदास थे वो पहले ओरली ट्रांसमिट किए जाते थे। अगर आपको एक से दूसरे को पढ़ाना है तो आप उसको आप ओरली ही पढ़ाते थे। ये जो है उसको हम लोग बुक of चैंट्स भी कहते हैं सामवेद को। चौथा आता है अथर्ववेदा। इसको हम लोग ब्रह्मवेद के नाम से भी जानते हैं, जो निन्यानवे डिजीज का ट्रीटमेंट इसमें दिया, दिया हुआ है, कैसे किया जाए। दोस्तों अब आपको देना है एक क्वेश्चन का जवाब। The river most mentioned in early Vedic literature is which one? Sindhu, Sutudri, Saraswati, Ganga. कौन सी नदी है जिसको सबसे ज्यादा मेंशन किया गया है वैदिक लिटरेचर में? ये उन्नीस सौ छियानवे में सवाल आया था। चूंकि ये क्वेश्चन इजी है इसलिए मैंने इसे करने के लिए आपको ही दिया है। तो अब हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। ये क्वेश्चन भी थोड़ा मैचिंग मैचिंग है। इसमें आपको लिस्ट वन दिया गया, जिसमें आपको एरा का नाम दिया गया है और लिस्ट टू में दिया गया है रेकंड फ्रॉम। चार एरा दिए गए हैं, विक्रम एरा, शक एरा, गुप्ता एरा और काली एरा। देखिए ये कलयुग है, ये जो मैंने बताया था ना आपको काली एरा, यही है। ये कब शुरू हुआ था? काली एरा शुरू हुआ है इकतीस सौ दो बीसी से, जब महाभारत युद्ध के बाद कलयुग की शुरुआत हुई। तो मैंने डी मैच कर दिया वन से। अगर आपको एग्जाम हॉल में ये पता नहीं भी होता तो मैं मान सकता हूं कि आपको विक्रम आपको विक्रम एरा और शक एरा पता होगा, कम से कम शक एरा तो पता होगा ही होगा। शक एरा शुरू हुआ था, कब शुरू हुआ था ये? अठहत्तर एडी में शुरू हुआ था। तो मैंने शक को मैच कर दिया 78 से। बी किससे मैच हो गया? बी मैच हो गया तीन से। अब काटना शुरू करते हैं। बी फोर कट गया, बी फाइव कट गया, तो मैंने ए और सी को काट दिया। मेरे मुझे क्या बचा? मुझे बच गया बी और डी, इसमें से मुझे कोई दो चुनना है। अब देखिए जो विक्रम एरा था वो कब शुरू हुआ था? विक्रम एरा शुरू हुआ अंठावन, अंठावन बीसी में। तो मैंने विक्रम को मैच कर दिया फोर से, ए मैच कर गया फोर से, तो कौन सा आंसर हुआ? बी तो मैंने काट दिया। अब मेरा आंसर आ गया डी। अगर आपको कलयुग पता होता तो आप सीधे आंसर निकाल सकते थे। डी मैच कर गया था वन से, तो डी मैच कर गया तो फोर, वन आ गया था और ये फोर आ गया था, मुझे आंसर मिल गया डी। देखिए जो कालचुरी एरा होता है वो शुरू हुआ था 248 एडी में। जो विक्रम एरा था वो शुरू किया गया था किंग विक्रमादित्य के द्वारा, और जो शक एरा था वो शुरू किया गया था कनिष्क के द्वारा। और जो गुप्ता एरा था वो शुरू किया गया था चंद्रगुप्त वन के द्वारा। आपको क्वेश्चन का जवाब देना है। जो नालंदा यूनिवर्सिटी है वो भी न्यूज़ में था। आपको ये बताना है कि इस यूनिवर्सिटी का फाउंडर कौन सा रूलर था। वो एक गुप्ता रूलर था। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त वन, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त वन। किसने नालंदा यूनिवर्सिटी को फाउंड किया गया था, आपको इसका जवाब देना है। हम लोग देखते हैं अगला सवाल। गुप्ता काल में जो संस्कृत प्ले लिखे गए थे, जो संस्कृत नाटक लिखे गए थे, उनमें वुमेन और शूद्र कौन सी भाषा बोलते थे? संस्कृत, प्राकृत, पाली और सौराष्ट्री। आपको बताना है। तो इसका आंसर ये है कि गुप्ता काल में जो नाटक लिखे गए थे उसमें जो वुमेन थे और शूद्र थे वो कौन सी भाषा बोलते थे? वो बोलते थे प्राकृत भाषा। जो संस्कृत थी वो बड़े लोगों की भाषा थी। आंसर है बी। देखिए भाषा चलती है ऐसे, संस्कृत के बाद बनी पाली, पाली के बाद आई प्राकृत, प्राकृत के बाद आई अपभ्रंश भाषा, फिर उससे बनी है जाकर के हिंदी। जिन लोगों का जो ऑप्शनल है, अगर किसी का ऑप्शनल हिंदी लिटरेचर है तो वो लोग जानते होंगे। अगला सवाल देखते हैं। The name by which Ashoka is generally referred to in his inscription is Chakravarti, Dharmaveda, Dharmadev और धर्मकीर्ति, प्रियदर्शी। किस नाम से जाना जाता था आपको बताना है। इसका आंसर है कि जो इंस्क्रिप्शन थे ना उसमें लिखा गया था देवनाप्रिया और प्रियदर्शी। यहाँ पर कौन सा दिया गया है? यहाँ पे, यहाँ पे जो डी है वो मैच कर रहा है। यहाँ पर अगर एक और ऑप्शन दे देता देवनाम प्रिया तो फिर दिक्कत हो जाती, आपको कंफ्यूजन होता है। मगर यहाँ पर केवल प्रियदर्शी के नाम से जाना जाता है, उनका काफ़ी फेमस नाम है ये। आंसर है D. The term Yavan Priya mention in ancient Sanskrit text denoted what? A fine variety of Indian Muslim, Muslim नहीं यार, M U S L I N, muslin होना चाहिए, यहाँ पे कपड़ा होता है। बी है आइवरी, तीसरा है damsel sent to Greek court for dance performance, चौथा है पेपर। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी, पेपर। यवन प्रिया को पेपर, जो, जो, जो पेपर था ना उसको यवन प्रिया के नाम से जाना जाता था। इंडो ग्रीक को हम लोग यवन के नाम से बुलाया जाते थे और उनको पेपर बहुत पसंद था, इसलिए उन्हें यवन प्रिया, उस पेपर को यवन प्रिया के नाम से जाना जाता था, जो यवन को प्रिय हो। अगला सवाल, the concept of Anuvrata was advocated by Mahayana Buddhism, Hinayana Buddhism, Jainism या लोकायत्य स्कूल। इन दोनों के बारे में बुद्धिज्म के कितने सारे टाइप होते हैं, महायान, हीनयान और जो तांत्रिक होता है वो सब हम लोग देखेंगे आगे। ये जो आंसर है इसका आंसर है जैनिज्म। जो अनुव्रत है वो जैनिज्म से रिलेटेड है। ये जैनिज्म के फाइव मेन टीचिंग है, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, सत्य और ब्रह्मचर्य। ये जो अनुव्रत है वो जैनिज्म के फाइव मेन टीचिंग है। आप इसको याद रखिए, इस पर काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं। देखिए एंशिएंट india में और art and culture में आपको बुद्धिज्म और जैनिज्म पूरी तरह अच्छे से तैयार होना चाहिए। 2016 Prelims में भी एक क्वेश्चन आया था इस, इस, इस बुद्धिज्म पे, हर साल क्वेश्चन आता है यार, इसको पूरा तैयार कर लेना।
आते हैं अगले सवाल पे। Which one of the following were common to both Buddhism and Jainism? ये भी देखिए उन्नीस सौ छियानवे में क्वेश्चन आया था, हर साल आता है, बताया था मैंने भी। किसमें, अ, दोनों में कॉमन क्या था? ऑप्शन दिए गए हैं, जो पढ़ा, चार चीजें दी गई हैं, avoidance of extremities of penance and enjoyment, indifference to authority of Veda, denial of efficacy of ritual, non injury to animal life. दोनों में क्या कॉमन था? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है indifference to authority of Veda, या हाँ ठीक है, दोनों वेदा को डिनाई करते थे, उनकी अथॉरिटी को डिनाई करते थे, तो मैंने दो सही कर लिया। Denial of efficacy of ritual, Veda के साथ साथ जो सेक्रीफाइस है और जो रिचुअल है उनकी जो नेसेसिटी है उसको भी वो लोग डिनाई करते थे। वो, वो ये कहते थे कि ये जरूरी नहीं है। तीन भी सही हो गया। तो अगर आपने दो और तीन सही कर दिया तो कौन सा सही हो सकता है आपका? आपका ए, बी और सी और डी तो कट गया। अब हमको मैच, अ, अ, चेक करना है कि देखिए ए और बी में चार चार कॉमन है, मतलब चार तो सही होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि ए और बी में कोई ना कोई तो सही है। अब मुझे चेक करना है कि वन सही है या नहीं, मुझे केवल वन चेक करना है। Avoidance of extremities of penance and enjoyment, ये दोनों में कॉमन नहीं है। आंसर क्या हुआ? आंसर हुआ बी। टू, थ्री और फोर आंसर है। Which one of the following is not a part of early Jain literature? देखिए जैन जैन दोनों सेम साल में आए थे उन्नीस सौ छियानवे में। ऑप्शन दिए गए हैं थेरीगाथा और है अकरांग सूत्र, सूत्र कृतांग और बृहत काल पसूत्रा। तो ये चार दिए गए हैं आपके पास ऑप्शन। ऑप्शन कौन सा सही है? इसका ऑप्शन सही है थेरीगाथा। ये जो है वो बुद्धिस्ट लिटरेचर का पार्ट था, वो जैनिज्म का पार्ट नहीं था। तो यहाँ पर पूछ रहा है नॉट, मैंने लगाया ए। अगला सवाल देता हूं मैं आपको। In the context of ancient Indian society which one of the following term does not belong to belong to category of other three? इन चारों में से कौन है जो, कौन तीन है जो एक है और कौन है जो इन तीनों से अलग है? कुल, वंश, कोश, गोत्र। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से कौन बताना है कि कौन सा जो है वो भिन्न है। Which among the following is known for his work on medicine during the Gupta period? कौन था? सौमिल्ला, शूद्रक, शौनका और सुश्रुत। तो इसका आंसर है सुश्रुत जो था वो मेडिसिन से रिलेटेड था, जिन्होंने सुश्रुत संहिता की, अ, को लिखा था। ये जो था वो गुप्ता काल का उन्हें बेस्ट सर्जन कहा जाता है। आंसर है डी। अगला सवाल, the term Apabhramsh was used in medieval Sanskrit text to denote what? Outcast among Rajputs, deviation from Vedic rituals, early forms of some of modern Indian language, non Sanskrit verse meters. तो देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि, कि, कि हिंदी का स्थापना कैसे हुआ, कि जो हिंदी का डेवलपमेंट कैसे हुआ, संस्कृत, फिर पाली, फिर प्राकृत, फिर अपभ्रंश आई थी। तो जो अपभ्रंश है वो लैंग्वेज है, इसे एक अम्ब्रेला टर्म के माना जाता है मतलब कि जो भी डायलेक्ट्स हैं थे जो लेट मिडिल एरा में थे उन्हें हम लोग अपभ्रंश के नाम से जानते हैं। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है C, early form of some modern Indian language. यहाँ पर मैंने इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी दे रखी है। देखिए, जो हम हिंदी को जानते हैं अभी वो एक आर्य भाषा है, आधुनिक आर्य भाषा है। संस्कृत जो था वो चेंज होते होते पाँच सौ ईस्वी पूर्व के, के बाद उन्हें पाली कहा गया, पाली बन गया प्राकृत, पाली भाषा परिवर्तित हुई, इसे प्राकृत संज्ञा दी गई। ये जो पाली थी वो अपभ्रंश भाषा में परिवर्तित हुई, फिर जाकर के अपभ्रंश से ही हिंदी भाषा का जन्म हुआ। इसके पहले जो मागधी, शौरसेनी, महाराष्ट्री, पैशाची और ब्राह्मण, ये जो था वो पाली की विभाषाएं हैं। अभी आ, गया में और आ, जो पटना का जो एरिया है यहाँ पे मागधी भाषा बोली जाती है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में art and culture और Indian History के क्वेश्चन डिस्कस किए जो कि उन्नीस सौ पंचानवे और छियानवे वाले साल में आए थे Prelims के। इसमें मैंने आपको कई सारे क्वेश्चंस दिए थे, सारे क्वेश्चन मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं, इनका जवाब आप, आप हमारे कमेंट सेक्शन में दीजिए। मैंने क्वेश्चन और पूछा था कि फादर of indian रेनेसेंस किन्हें इस नाम से जाना जाता है। दोस्तों अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो आप हमें थम्सअप दीजिए, और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इस वीडियो को बनाने में, ऐसी वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है दोस्तों, तो आपसे ये गुजारिश रहेगी कि अगर हो सके तो आप इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। आपको कुछ करना नहीं है, आपको बस जो नीचे जो शेयर लिंक दिया हुआ है उस पर जा करके आप, आप व्हाट्सएप पे या फेसबुक पे इसको शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching, take care.